Hi guys, welcome back to my channel. तो आज हम हार्ट पेशेंट के लिए एक होम मेड रेमेडी बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ही असरदार है और ये कोई भी मेडिकल में अवेलेबल नहीं होती है। और वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और ज़रूरी वीडियो। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यहाँ चाहिए हमें आधा किलो लहसुन और पाव किलो अदरक, और हमें चाहिए 10 से 12 नींबू। तो अब हमने अपने लहसुन को अच्छे से छील के धो लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा गीला गीला सा भी है। और सिमिलरली हमने अदरक का भी छिलका जो है ऊपर का रहता है स्किन, वो भी हमने निकाल लिया है, देखिए कुछ इस तरह से। और इसे भी हमने ऐसे धो लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अब हम अपने लहसुन को मिक्सर के जार में ऐसे डाल देंगे। आराम आराम से आपको ये डालना है। और देखिए मैंने इसमें डाल लिया है मिक्सर के जार में लहसुन। अब हम इसमें दो चम्मच पानी डालेंगे। तो ये हमारा एक चम्मच हुआ और यहाँ हमारा दो चम्मच हो गया। और अब ये पानी डाल कर हो चुका है इसमें, तो अब हम इसे मिक्सर में पीस लेते हैं। तो देखिए अब हमारा ये पीस करके आ चुका है। तो ये इसमें ना बीच में पिसते वक्त मैंने इसमें और दो चम्मच पानी डाला था, मतलब टोटल आपको चार चम्मच पानी डालना है, पहले दो और पिसते वक्त बीच में खोल करके दो चम्मच और। तो देखिए ये कुछ इस तरह से दिखेगा पीसने के बाद। तो अब हम एक बाउल या फिर जो भी पतीला जैसा ले लेंगे और उस पर हम अपना मलमल का कपड़ा ऐसे रख देंगे और हम इसमें से इसका जूस निकालना है बेसिकली, इसलिए हम ये प्रोसेस कर रहे हैं। तो अब हम इसमें इसे डाल देंगे अच्छी तरह से। तो देखिए अब मैं इसे ऐसे इस पर डाल रही हूँ ताकि इसका जूस जो है ये निकल जाए। हमें जूस ही तो यूटिलाइज़ करना है आखिर इसका। तो अब हम इसका जूस निकाल लेते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से आपको इसका जूस निकालना है। तो आप जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें हल्की हल्की सी बूंदें आ रही है हमारे गार्लिक नहीं गार्लिक के जूस की। तो जैसे कि आप देख सकते हैं। और इसे बनाते वक्त आपको थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग स्मेल आएगी जिंजर और गार्लिक की, बट जैसे कि बोलते हैं कुछ पानी के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो वही सीन है यहाँ पे। और आपका हाथ भी थोड़ा सा इसमें ऐसे जल सकता है बिकॉज ऑफ गार्लिक, बट कोई नहीं। तो देखिए अब हमारा इतना जूस निकल चुका है इसका। और साथ ही में देखिए आपका हाथ भी जल सकता है, तो आप इसे धो लीजिएगा बीच बीच में ठंडे पानी से। तो देखिए हमारा इतना जूस निकल चुका है अब तक का।
और ये थोड़ा थोड़ा सा गन्ने के जूस की तरह भी दिख रहा है शायद। और देखिए हमारा इतना जूस निकला है जो कि बराबर से एक कटोरी के जितना आएगा। तो देखिए हमारा इतना जूस निकला है, बराबर एक कटोरी जितना हमारा ये जूस निकला है। ये देखिए एक कटोरी जितना हमारा ये जूस निकला है। ये आपको मेजरमेंट दिखाने के लिए था, इसलिए हम इसको वापस से इसमें डाल देंगे पतीले में। तो गाइस देखिए अभी हमने ये जो हमारी अदरक थी उसे हमने ऐसे पतला पतला काट लिया है और इसे भी हम अपने मिक्सर में डाल लेंगे। तो अब हम हम अपनी अदरक भी मिक्सर के जार में डाल देंगे। देखिए थोड़ी थोड़ी करके डालना है हमें ये। और यहाँ मैंने थोड़ी सी रखी हूँ क्योंकि इतनी सी जगह थी मिक्सर में, तो इसे हम बाद में करेंगे। तो अब हम इसमें भी पानी डालेंगे, पर इसमें जो है हमें थोड़ा ही पानी डालना होता है because इसका जूस ज़्यादा निकलता है तो पानी इसमें कम लगता है। तो हम एक चम्मच और हमारा दूसरा चम्मच इतना ही पानी डालेंगे। जैसे कि हमने लहसुन में बीच में दो चम्मच डाले थे, वैसा हमें इसमें नहीं करना है, हमें सिर्फ इसमें स्टार्टिंग में ही दो चम्मच डाल देना है। तो चलिए फिर इसे मिक्सी में पीस लेते हैं। तो देखिए अब हमने अपना जो जो जिंजर था उसे भी हमने पीस लिया है और देखिए कुछ इस तरह से ये भी अच्छे से पीस चुका है। तो अब हम इसका भी जूस निकाल लेते हैं। तो सेम प्रोसेस जैसे हमने मलमल का कपड़ा से किए थे वैसे ही हमें करना है। और इसमें मैंने पूरी जिंजर पीस ली हूँ। पहले कैसे ऐसे जिंजर के टुकड़े थे तो फिर मतलब ज़्यादा स्पेस लगती थी, तो फिर जब ये थोड़ा सा पीस के नीचे आ गया तो हमने और जिंजर डाल के इसका अच्छे से पेस्ट बना लिए थे। इस वजह से इसमें मैंने पूरी जिंजर यूज़ कर चुकी हूँ। और गार्लिक थोड़ा ज़्यादा अच्छे से पीस जाता है, पर जिंजर का थोड़ा सा कुछ गिर ना जाए इसलिए हमने यहाँ पे छन्नी भी लिया और उसके नीचे हमने अपना पतीला रखा है। तो चलिए फिर इसे डाल लेते हैं और हमारा जो है जूस निकाल लेते हैं। तो देखिए अभी हमने इसे ऐसे डाल लिया है और आपको देखो ऐसे पानी की थोड़ी थोड़ी आवाज़ भी आ रही होगी। तो इसका जूस देखिए कितना फट से निकल जाता है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ नीचे से थोड़ा सा। तो देखिए इतना जूस इसका ऑलरेडी निकल चुका है। हमने अब तक इसे आ, कुछ दबाया भी नहीं है, फिर भी इसका इतना जूस निकल चुका है। तो चलिए फिर अब इसे दबा देते। तो देखिए अब हम इसका जूस निकाल लेते हैं। तो इसे भी हमें ऐसे दबाना है और इसका जूस निकालना है। अब हम इसका जूस निकाल लेते हैं तो हमें इसे भी दबाना है और इसका जूस निकालना है। और एज़ कंपेयर टू हमारा गार्लिक, हमारे जिंजर का जूस जल्दी निकलता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका बहुत अच्छे से और बहुत सारा भी निकल रहा है।
तो देखिए अभी हमारा और निकल रहा है, बहुत जूस निकलता है इसका। तो देखिए अब हमारा जो है अदरक का भी जूस निकल चुका है, इतना सारा निकला है। तो अब हम इसे भी एक कटोरी, जैसे कि मैंने कहा था, मेज़रमेंट के हिसाब से ही हम करने वाले हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से ये भी एक कटोरी ही आएगा। तो देखिए ये भी एकदम परफेक्ट एक कटोरी हमारा जूस निकला है। और यहाँ थोड़ा सा गिर गया है, पर मेज़रमेंट में कुछ फ़र्क नहीं आएगा। तो देखिए अब मैं फिर फिर से इसमें ही डाल देती हूँ इसे। और देखिए अब हमारी ये जो है अदरक है और ये हमारा लहसुन है, और जिसका हमने जूस निकाला था, तो ये जो है हमारा बच जाता है। तो हम इसे फेंकेंगे नहीं, हम इसे रीयूज़ कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि इस, या तो आप ये जिंजर को सुखा करके इसका चाय पत्ती का जो हमारा मसाला रहता है, मतलब चाय में डालने के लिए जो मसाला रहता है वो बना सकते हैं, या फिर आप चाहे तो दोनों को ऐसे मिक्स करके पानी में थोड़ा सा डाल के और उसमें विनेगर डाल के इसका जिंजर गार्लिक का पेस्ट बना सकते हैं। तो इसे कोई ज़रूरत नहीं है फेंकने की, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और अभी हमारा ये नींबू है, तो आप समझ ही गए होंगे इसके साथ भी क्या करना है। तो इसे हम ऐसे नींबू पानी में जैसे निचोड़ते हैं ना हमारा नींबू को, वैसे ही हमें इसे ऐसे थोड़ा सा स्क्वीज़ ऐसे दबा लेना है, मतलब ऐसे। और फिर हमें इसे काटना है बीच में से, इसके ऐसे देखिए कुछ इस तरह से इसके दो टुकड़े कर देंगे हम, और इसका भी हम जूस निकाल देंगे। तो जितने सारे भी नींबू है सब सबका हमें जूस निकाल लेना है। और साथ ही में याद रखिएगा लेमन का भी जूस भी एक कटोरी होना चाहिए हमारा। और जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने बता दिए थे मैंने कितने नींबू लिए थे, तो उस हिसाब से आपको मैं बता देती हूँ कि नींबू का जूस डिपेंड करता है आपको कितने नींबू लगेंगे, क्योंकि आ, कोई नींबू में you know ज़्यादा जूस रहता है, किसी में कम, लाइक नींबू के साइज़ पर और उसमें कितना जूस निकलता है उस पर डिपेंड करता है। तो मेक श्योर कि आप इसे एक कटोरी ही निकालें। जैसे कि मैंने अभी कहा ये साइज़ डिफ़र करता है, तो ये भी देखिए मेरे पास एक किस्म का नींबू है, इसमें ज़्यादा जूस निकलेगा, तो ऐसे ही वेरी कर सकता है, बट आप ध्यान रखिएगा कि आप एक कटोरी निकाल लिए। और ये हमारे घर के झाड़ का नींबू है और ये हमने अपने गांव से लाए हैं। देखिए कितना बड़ा सा अच्छा सा है, गोल मटोल। तो इसे भी मैं काट करके दिखा देती हूँ आपको। तो देखिए ये एकदम ऑरेंजिश है थोड़ा सा अंदर से, और इसका जूस देखिए आपको दिख ही रहा होगा कितना गीला गीला सा भी है, इसका जूस ज़्यादा ही निकलेगा। तो इसका जूस निकाल लेते हैं हम लोग। और आपको छन्नी रख के और नीचे से जूस निकालना है। इसका जूस काफ़ी निकलता है, बट आपके लेमन पे डिपेंड करता है। आप चाहे तो बड़ा नींबू ही लीजिए ताकि आपका you you know आपको बार बार काटने की और फिर उसको ये करने की ज़रूरत ना पड़े। और बड़े नींबू लेने का ये फ़ायदा होगा कि आपको बार बार इसे काटना नहीं पड़ेगा और बार बार इसे ऐसे स्क्वीज़ नहीं करना पड़ेगा, निचोड़ना पड़ेगा। तो इस वजह से आपको कम नींबू लगेंगे और थोड़ी मेहनत भी कम लगेगी, बट ये आपकी चॉइस है। तो अब ये नींबू निचोड़ने का काम जारी है हमारा यहाँ पे। तो देखिए अब हमारा नींबू का जूस निकल चुका है, तो इतना निकला है ये भी, और इसे भी हम देख लेते हैं ये कितना है। तो देखिए ये भी बराबर एक कटोरी है और इसे मैं साइड में रख देती हूँ। हाँ, और देखिए इतने नींबू से हमारा इतना जूस निकला है। तो और देखिए कैसे हमने इसकी जान से निकाल ली है नींबुओं की, एकदम अच्छे से हमने इसे निचोड़ के इतना सारा नींबू का रस निकाल लिया है। तो अब हम लेंगे एप्पल साइडर विनेगर। ये मार्केट में आपको अवेलेबल मिल जाएगा, मतलब आसानी से मिल जाता है ये। और इसे भी हमें एक कटोरी लेना है। तो देखिए हम इसे एक कटोरी बराबर माप के निकाल लेते हैं। और मोस्टली जितनी भी चीज़ें लिए हैं हमने उसे एक कटोरी ही लेना है। तो देखिए ये भी एक कटोरी हो चुका है और लगभग ये एक कटोरी हमारा एप्पल साइडर विनेगर। तो देखिए फाइनली हमारे चारों इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे एक एक कटोरी। तो ये हमारा जिंजर का जूस है, ये हमारा गार्लिक, ये हमारा गार्लिक का जूस है, ये हमारा जो लेमन का जूस है जो अभी जस्ट हमने निकाला, और ये हमारा एप्पल साइडर विनेगर। तो अब हमने इसे बेसिकली मिक्स करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और इसमें मेजरमेंट का ज़्यादा वो नहीं है because इसमें सब कुछ एक कटोरी ही लेना है, तो ज़्यादा मेजरमेंट का कुछ टेंशन ही नहीं। तो अब हमें जो पतीला लिया है और हमें एक एक करके ये सबको डालना है। तो पहले हम डाल रहे हैं एप्पल साइडर विनेगर, पूरा डाल देना है हमें। फिर हम डाल रहे हैं नींबू का जूस यानी लेमन जूस, तो ये भी हम डाल देंगे पूरा। और अब हम डाल रहे हैं गार्लिक का जूस यानी कि लहसुन का जो हमने जूस निकाला था वो, ये भी पूरा डालना है। और ये हमारा गया गार्लिक जूस भी इसमें, सॉरी सॉरी ये है ना जिंजर का जूस था लास्ट में। तो देखिए फाइनली हमने ये हमारा ये से मिक्सचर बना लिया है। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से, चम्मच की मदद से हम इसे मिक्स कर रहे हैं। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी है। और अब हम इसे गैस पर रख के पकाएंगे। देखिए अब हमने इसे गैस पे रख दिया है और इसे हमें स्टिर करते रहना है बीच बीच में। और जैसे कि आप जानते हैं हमारा सारा इंग्रेडिएंट मिला के ये चार कटोरी हो गया था, तो हमें इसे तब तक के लिए गैस पर ये करना है जब तक कि ये तीन कटोरी हो जाए। तो देखिए इसे बीच बीच में स्टिर भी करते रहना है और गैस को धीमी आंच पर रखना है, फास्ट पर मत रखिएगा।
तो देखिए अब इसमें उबाल भी आ चुका है, इसका कलर भी चेंज हो चुका है और ये थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। तो देखिए आपको ये उस साइड में मार्किंग दिख रही होगी, वो उतना था पहले और अभी इतना हो गया है। तो अब हम इसे और थोड़ा सा पकाएंगे और जब ये तीन कटोरी हो जाए तो हमें इसे ठंडा होने के लिए रख देना है साइड में। और अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे मैं वहीं पे रखकर ठंडा होने के लिए रख दूँगी। इसे ठंडा होने के लिए फ्रिज में मत रखिएगा। तो देखिए अब ये एकदम अच्छे से पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। तो अब हम एक और इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे, जैसे कि आप साइड में देख सकते हैं वो रखा हुआ है, जो कि है हमारा हनी, यानी कि हमारा शहद। और हमें ये हनी तीन कटोरी डालना है, पर यहाँ मैंने एक ही दिखाई हूँ because मैं थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी ना। और यहाँ मैंने सफोला ब्रांड का हनी ली हूँ, आप चाहे तो कोई भी ब्रांड ले सकते हैं। और यही हनी मैंने तीन कटोरी डाली हूँ और ये एक कटोरी डाल रही हूँ मैं। और इसी तरह से मैं सेम मेजरमेंट से दूसरी कटोरी और तीसरी कटोरी भी भरकर ऐसे डालूँगी। और मेक श्योर आप पूरा हनी निकाल लें, नीचे का जो भी रहता है, मतलब जो हमारे बाउल को छिटक जाता है वो भी आप निकाल लें। और ये आखिरी कटोरी हमारी चली गई इसमें, तो हमारी तीनों कटोरी विथ हनी जा चुकी है इसमें। तो देखिए कुछ इस तरह से आपको इसे मिक्स करना है, हल्के हल्के हाथों से आप इसे मिक्स कीजिए ताकि आपका हनी जो है इसके साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। और हनी मिक्स होने के बाद में इसका कलर चेंज हो जाएगा। मेक श्योर आपका हनी अच्छे से मिक्स हो जाए, नहीं तो वो नीचे जाकर ऐसे सेटल हो जाएगा। और आपको हो सकता है कि पीते वक्त इसे थोड़ा हनी ऐसा लगे मुंह में, तो मतलब ये अच्छे से घुल मिल जाना चाहिए उसके साथ। और ठंडी की वजह से जो है हनी जम जाता है और इसकी गुठलियाँ भी इसमें आ सकती हैं, तो मेक श्योर आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स करें। और मिक्स करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं इसका कलर कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। और देखिए अब हम इसे स्टोर करेंगे, तो हमें सिर्फ और सिर्फ इसे ग्लास के यानी कि कांच के बर्तन में ही स्टोर करना है, बिल्कुल स्टील में भी नहीं कीजिएगा और ना ही प्लास्टिक के। इसमें ग्लास का जो हमारा बर्तन होता है उसी में करना है हमें इसे स्टोर। तो यहाँ पे मेरे पास ऑलिव ऑयल का एक बर्तन था, उसमें मैंने यहाँ एक कर ली हूँ। और हम इसे दूसरे कोई कंटेनर में, जैसे मैंने बोली, स्टोर नहीं करना है, इसलिए नहीं करना है because इसका रिएक्शन हो सकता है, इसलिए हम नहीं करेंगे। ये देखिए हमारी जो दूध की बॉटल होती है ना, उसमें भी मैंने भर ली हूँ because ये भी तो कांच की होती है ना। तो देखिए अब हमारी हार्ट पेशेंट के लिए जो दवाई है वो रेडी हो चुकी है और ये इतनी बनी है। तो अब इसे कैसे लेना है और कब लेना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। और साथ ही में ये कोई भी मेडिकल में अवेलेबल नहीं होती है, ये एक होममेड रेमेडी है और ये बहुत फ़ायदेमंद भी है, specially for the heart patient.
और आपको इसे ऐसे लेना है कि सुबह में आपको खाली पेट दो या तीन चम्मच लेना है मतलब ब्रश करने से पहले या ब्रश करने के बाद, पर खाली पेट होना चाहिए। इतना देखिए मेरा ये चम्मच है, इतना आपको दो या तीन चम्मच भर के लेना है। और जैसे आपने ये दवाई ले ली है तो उसके आधे घंटे बाद तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है, नॉट इवन पानी आपको पीना है। और ये हार्ट पेशेंट के लिए बहुत ही अच्छी दवाई है और इससे आपका BP भी कंट्रोल में रहता है। और साथ ही में ये ब्लॉकेजेस के लिए भी बहुत अच्छा है और आ, मतलब हार्ट के रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए ये बहुत अच्छा है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फैमिली वालों को पिलाइएगा इसे। कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने ट्राई किया हो तो हमें इंस्टाग्राम पर भेजिएगा ये। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, लाइक कर दीजिए और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care.